हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में आप जानेंगे articles के रूल्स, इनका इस्तेमाल कहाँ और कब किया जाता है, वो सारे रूल्स आप इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Articles को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इनडेफिनेट आर्टिकल जिसमें कि ए और एन आता है और डेफिनेट आर्टिकल जिसमें द आता है। तो इनडेफिनेट और डेफिनेट आर्टिकल, इन दो पार्ट्स में इन तीनों आर्टिकल को डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहले हम इनडेफिनेट आर्टिकल के रूल्स जान लेते हैं। इनडेफिनेट articles मतलब a an. We only use a और an before a singular countable noun, मतलब कि हम केवल एक या एक वचन जिनको गिना जा सके ऐसी नाउन से पहले ए और An आर्टिकल का यूज़ करते हैं। इनका यूज़ हम प्लूरल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन के पहले नहीं करते हैं। ए और एन को इनडेफिनेट आर्टिकल कहते हैं क्योंकि ये अनिश्चित इनडेफिनेट नाउन के पहले आते हैं। एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे कि I saw a girl. Girl के पहले गर्ल नाउन है, नाउन से पहले ए आर्टिकल का यूज़ हुआ है, तो यहाँ पर जिस लड़की की बात हो रही है वो एनी गर्ल, कोई भी लड़की हो सकती है, मतलब कि निश्चित नहीं है, अनिश्चित है, इनडेफिनेट है। द को डेफिनेट आर्टिकल कहते हैं क्योंकि वह निश्चित यानी कि डेफिनेट नाउन के पहले यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल है जैसे कि I went to meet the teacher, तो टीचर से पहले, टीचर नाउन है तो टीचर से पहले the article का यूज़ किया गया है। तो the teacher of our class, मतलब कि जो टीचर की बात की जा रही है वो हमारे क्लास की टीचर है, तो ये क्या डेफिनेट है, निश्चित है, इस टीचर को हम जानते हैं।
जैसे कि यहाँ पर a cow, a woman, a chair, a boy, a horse etcetera, ये जो नाउन दे रखा है उसके पहले हमने ए आर्टिकल का यूज़ किया है। क्यों किया है? क्योंकि काऊ का जो पहला साउंड यानी जो ध्वनि है वो क की आ रही है, वुमेन में व की आ रही है, चेयर में च की आ रही है और बॉय में ब की आ रही है, हॉर्स में ह की आ रही है, यानी कि ये जो ध्वनि है वो कॉन्सोनेंट की है, इसलिए हमने यहाँ पर ए आर्टिकल का यूज़ किया है। यू, यू में यू की ध्वनि आती है, जैसे कि यूरोपियन, यूजफुल, यूनियन और यूनिवर्सिटी में, मतलब कि लेटर तो क्या है, वोवल है, ई है, यू है, लेकिन हमको साउंड की तरफ ध्यान देना है, ध्वनि की तरफ, आवाज़ की तरफ। बोल रहे हैं तो कॉन्सोनेंट का साउंड आ रहा है, इसलिए हमने ए आर्टिकल का यूज़ किया है।
अब आगे आप जान लें कि कौन सी नाउन के पहले हम ए आर्टिकल लगाएं और कौन सी नाउन के पहले हम An आर्टिकल लगाएं। We use a before a consonant sound and not the spelling. क्या बताया है कि कॉन्सोनेंट साउंड की तरफ आपको ध्यान देना है, स्पेलिंग की तरफ ध्यान नहीं रखना है। अगर कॉन्सोनेंट साउंड होगा तो हम ए आर्टिकल का यूज़ करेंगे और आपको क्लियर होगा एग्जाम्पल के थ्रू, जब आगे हम एग्जाम्पल देखेंगे ना उसके बाद। We use an before a vowel sound and not the spelling. Vowel sound होगा तो उससे पहले, उस नाउन के पहले हम An आर्टिकल का यूज़ करेंगे। स्पेलिंग नहीं देखनी है आपको। वोवल कितने होते हैं? फाइव वोवल होते हैं, ए ई आई ओ यू। ठीक है, आपको ये नहीं देखना है कि ए वोवल आ गया, ई आ गया, आई आ गया तो हमको एन, An आर्टिकल लगा देना है। नहीं, आपको साउंड की तरफ ध्यान देना है। एग्जाम्पल के थ्रू जब आप देखेंगे अभी आगे तो आपको और अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। जब ओ की आवाज़ वह हो तब भी हम ए आर्टिकल का यूज़ करेंगे, हम ओ को नहीं देखेंगे, हम साउंड को देखेंगे। साउंड क्या है? कॉन्सोनेंट का है। वह क्या है? कॉन्सोनेंट है। तब भी हम ए आर्टिकल का यूज़ करते हैं, जैसे कि a one rupee note, a one eyed man. यहाँ पर हमने ए आर्टिकल का यूज़ किया है क्योंकि साउंड ही कॉन्सोनेंट का है, हमको लेटर ओ नहीं देखना है। एब्रीविएशंस के आगे भी हम An आर्टिकल का यूज़ करेंगे, जैसे कि एलएलबी है, एलएलबी के पहले हमने An आर्टिकल लगाया है, M A, S P, S D O, इन सब के आगे हमने An आर्टिकल लगाया है। हमने इनके पहले लेटर को नहीं देखा है, हमने पहले लेटर से शुरू होने वाली जो ध्वनि है, साउंड है, उच्चारण कैसे हो रहा है वो देखा है। अगर कॉन्सोनेंट का होगा तो हम ए आर्टिकल लगाएंगे, अगर वोवल का उच्चारण होगा तो हम क्या An आर्टिकल लगाएंगे। जैसे एलएलबी में लेटर तो एल है, कॉन्सोनेंट है, लेकिन उच्चारण किसका हो रहा है, किसका, वोवल का हो रहा है। एल ए, ए है ना साउंड, इसका पहला जो उच्चारण है, पहली जो ध्वनि है ए। एम ए में भी ऐसे है, आप बोल के देखें तो आपको सही से क्लियर हो जाएगा। इसके बाद क्या है कि एच, एच होता है ना वो साइलेंट होता है, जैसे कि ईयर, ऑनेस्ट और आवर। यहाँ पर एच जो है साइलेंट है और बाद में जो इसका उच्चारण क्या हो रहा है, किसका हो रहा है, वोवल का ही हो रहा है। क्यों? ईयर, ई आ रहा है, ऑनेस्ट अ आ रहा है, ठीक है, आवर अ आ रहा है, तो हमने An आर्टिकल का यूज़ किया है।
अब आगे हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे, उनको आप बोलिएगा और बोलकर प्रैक्टिस कीजिए कि कैसा उनका उच्चारण हो रहा है, कैसी उनकी ध्वनि है, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर ए और An आर्टिकल लगाए हुए हैं। जैसे कि अ यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी में क्या है? यू, य क्या है? कॉन्सोनेंट है, इसलिए ए आर्टिकल है। एन ईयर, क्यों? क्योंकि ई, ई का साउंड आ रहा है, क्योंकि वोवल का साउंड आ रहा है तो एन लगाया है। एन ईयर, ईयर में ई का साउंड नहीं है, य का साउंड है, इसलिए हमने ए आर्टिकल लगाया है। अ पेन, कॉन्सोनेंट साउंड है पेन में। एन एलिफेंट, एलिफेंट में क्या है? ए वोवल साउंड है। अ कैट, कैट में क्या है? कॉन्सोनेंट साउंड है। इस तरीके से आप प्रैक्टिस करके बोल के इनको देखिएगा। अब आगे हम the article का यूज़ देखेंगे। पर्वत श्रेणियों, नदी, नहर, सागर, महासागर, खाड़ी, रेगिस्तान, द्वीप समूहों, प्रसिद्ध इमारतें, इन सभी के आगे हम the article का यूज़ करते हैं। कुछ एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे कि the Himalayas, the Brahmaputra river, the Red Sea, the Indian Ocean, the Bay of Bengal, the Sahara desert, the Andaman and Nicobar, the Taj Mahal. इस तरीके से इन सभी के आगे हमने the article का यूज़ किया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोई पर्वत श्रेणी है, कहीं पर नदी है, कहीं पर नहर है, कहीं पर डेजर्ट है, इसलिए। सिंगुलर कॉमन नाउन के पहले भी हम the article का यूज़ करते हैं, जो अपनी पूरी क्लास को डिफाइन करते हैं, अपने पूरे समूह, अपने ग्रुप को डिफाइन करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है the dog, the camel. यहाँ पर एक डॉग और एक कैमल की बात नहीं हो रही है, the dog, dog में पूरे ग्रुप की, पूरे डॉग की क्लास की बात हो रही है, पूरे समूह की। The camel, camel में भी सभी कैमलों की बात हो रही है, एक कैमल की बात नहीं हो रही है। रिलीजियस बुक्स, इनसे पहले भी हम the article का यूज़ करते हैं, जैसे कि the Gita, the Quran, the Bible. ध्यान रखें कि पोएट और राइटर के आगे हम the article का यूज़ नहीं करते हैं। आकाश या आकाश से संबंधित चीज़ों से पहले, यानी कि जो पूरे संसार में एक है, जैसे कि the sun, the moon, the sky, इनसे पहले भी हम the article का यूज़ करते हैं। चारों दिशाओं के पहले भी हम the article का यूज़ करते हैं, जैसे कि the east, the south, the west, the north. Newspaper के आगे जैसे कि the Times of India, main historical events जो होते हैं उनके आगे भी हम the article का यूज़ करते हैं, जैसे कि the first world war, the Independence Day.
The का प्रयोग किसी देश के नाम के साथ नहीं होता है, पर उस देश के नाम के साथ इसका प्रयोग होता है जिस देश का नाम छोटे-छोटे कई सारे देशों को मिलाकर बना हो, एक नाम हो। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल है the USA, the UK.
सुपरलेटिव डिग्री के एडजेक्टिव्स तथा ऑर्डिनल्स जैसे कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, इनके आगे भी हम द आर्टिकल का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि she was the best teacher in my school. Teacher कैसी है? बेस्ट है, एडजेक्टिव है, सुपरलेटिव डिग्री है, तो यहाँ पर हमने द आर्टिकल का यूज़ किया है। द फर्स्ट टेबल, यहाँ पर फर्स्ट क्या है? ऑर्डिनल है, तो यहाँ पर भी हमने द आर्टिकल का यूज़ किया है। The first table of my class was missing. Superlative degree के एडजेक्टिव्स और ऑर्डिनल्स के पहले भी हम द आर्टिकल का यूज़ करेंगे। ओनली से पहले भी हम द आर्टिकल का यूज़ करते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल है ओनली फ्रेंड, इससे पहले हमने द आर्टिकल लगाया है। प्लूरल नेम, कोई कंट्री का प्लूरल नेम होगा ना, जैसे कि नीदरलैंड नहीं है, नीदरलैंड्स है, तो इससे पहले हमने द आर्टिकल का यूज़ किया है। पोस्ट और म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट के पहले भी द आर्टिकल का यूज़ होगा, जैसे कि एग्जाम्पल है the prime minister, the piano. जैसे कि यहाँ पर एक सेंटेंस है, yesterday I bought a car, मतलब कि कल मैंने एक कार खरीदी। एक कार खरीदी, कार एक नाउन है। फिर से अगर हम उसी कार की बात करते हैं जो कि मैंने खरीदी, उसी कार की, वो वाली कार, ठीक है, जिसकी बात हो रही है, तो यहाँ पर इस कार की फिर से अगर हम बात करते हैं तो अ कार, यानी इस कार से पहले हम ए आर्टिकल नहीं लगाते, हम लगाते हैं द आर्टिकल. हम कहेंगे कि द कार इज़ अमेजिंग. हम इस द कार की बात कर रहे हैं ना, तो ये निश्चित और परिचित है, ये वही वाली कार है जो मैंने कल खरीदी। इस तरह से हम यहाँ पर इस कार से पहले द आर्टिकल का यूज़ करेंगे। तो इस प्रकार के सेंटेंसेस आपको जैसे जैसे आप पढ़ेंगे तो देखने को मिल जाएंगे जहाँ पर द आर्टिकल का यूज़ होता है, यानी कि जो चीज़ निश्चित और परिचित होती है, जिसको हम पहले से जानते हैं, नोन होती है, वहाँ पर भी हम द आर्टिकल का यूज़ कर, करते हैं। तो उम्मीद है कि यहाँ पर ये जितने भी आर्टिकल के रूल्स हैं वो आपको समझ में आ गए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए एजुकेशनल वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।